Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम DC MACHINE का लेक्चर नंबर 5 कवर करेंगे। पिछले लेक्चर्स आप देख सकते हैं हमारी पिछली वीडियोस में। लेक्चर नंबर 5 में हम DC MACHINE का कम्यूटेटर पार्ट को डिस्कस करेंगे। पिछले लेक्चर्स में हम DC MACHINE के पार्ट को डिस्कस कर रहे थे, तो उनमें हमने फील्ड सिस्टम और आर्मेचर पार्ट को डिस्कस किया था। आज हम कम्यूटेटर को डिस्कस करेंगे। खास बात यह, कम्यूटेटर लगा कहाँ रहता है। जैसे हमारी मशीन है, ये इसका आर्मेचर पार्ट है, ये इसका कम्यूटेटर पार्ट है, ये शाफ्ट है बीच में। तो अगर आप ध्यान से देखें, जिस शाफ्ट पर आर्मेचर कोर लगी रहती है उसी सेम शाफ्ट पर कम्यूटेटर भी लगा रहता है। यानी कि कम्यूटेटर भी रोटेटिंग पार्ट होता है, क्योंकि ये भी सेम शाफ्ट पर लगा रहता है। दूसरी बात, कम्यूटेटर को स्प्लिट रिंग भी कह सकते हैं हम। स्प्लिट रिंग का मतलब, स्प्लिट का मतलब टूटा हुआ, टूटा हुआ रिंग। तो कम्यूटेटर जो होता है एक टूटा हुआ रिंग होता है, उसमें बीच बीच में टुकड़े, आपके टुकड़े के रूप में होता है ये, यानी कंटिन्यूस रिंग नहीं होता ये, बल्कि ये टुकड़े के रूप में होता है ना। किसके रूप में होता है? टुकड़े के रूप में। स्प्लिट रिंग इसीलिए बोल सकते हैं हम इसको। कंटिन्यूस रिंग नहीं होता, जैसे एक स्लिप रिंग होते हैं वो कंटिन्यूस रिंग होते हैं, जबकि कम्यूटेटर जो होता है स्प्लिट रिंग होता है। इसमें बीच बीच में सेगमेंटेड टाइप का होता है, यानी कि टुकड़े के टाइप का होता है, टुकड़े होते हैं इसमें। तो ये हमने जैसे कम्यूटेटर दिखाया, ये हमारा आर्मेचर है। इस शाफ्ट पर, जिस शाफ्ट पर आर्मेचर लगा हुआ उसी पर ये कम्यूटेटर भी लगा हुआ है। देखिए सेम शाफ्ट पर ही कम्यूटेटर भी लगा हुआ है। तो कम्यूटेटर जो है ये क्या करता है, इस कम्यूटेटर को हिंदी में कहते हैं दिक परिवर्तक। दिक का मतलब दिशा, दिशा परिवर्तक, यानी कि दिशा को परिवर्तन करने वाला। यानी कि इस कम्यूटेटर को, इस रिंग को, जो कि टूटा हुआ रिंग है, इसको हम जैसी इनपुट देंगे ये उसको कन्वर्ट करके आउटपुट देता है। यानी कि अगर हम इसके इनपुट में एसी देंगे तो ये अपने आउटपुट में डीसी देगा, और अगर हम इसके इनपुट में डीसी देंगे तो ये अपने आउटपुट में एसी देगा, है ना। तो इसलिए ये एक तरह से कम्यूटेटर जो होता है ये कन्वर्जन करता है, है ना। अगर एसी देते हैं तो डीसी में कन्वर्ट कर देता है अपने आउटपुट में, ए डीसी देते हैं तो एसी में कन्वर्ट कर देता है। जैसे एक स्लिप रिंग होते हैं, स्लिप रिंग कहाँ लगे रहते हैं? स्लिप रिंग लगे होते हैं अल्टरनेटर में या स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में। तो स्लिप रिंग जो होते हैं वो कंटिन्यूस रिंग होते हैं। दरअसल कैसे रिंग होते हैं वो? Continuous ring.
तो स्लिप रिंग में ख़ास बात ये होती है कि स्लिप रिंग जो होते हैं वो जैसी उनकी इनपुट दी जाती है उनसे जो आउटपुट ली जाएगी वो भी सेम ही रहती है, है ना। यानी कि इनमें अगर आप डीसी देंगे तो आउटपुट में डीसी ही मिलेगी, इनपुट में एसी देंगे तो आउटपुट में एसी मिलेगी। ये कहाँ लगाए जाते हैं स्लिप रिंग? अल्टरनेटर में। अल्टरनेटर जब पढ़ेंगे तो उसमें दिखाएंगे स्लिप रिंग लगे होते हैं। इसके अलावा स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में इनकी आउटपुट चेंज नहीं होती, यानी कि कन्वर्टर नहीं होते, है ना। जबकि कम्यूटेटर जो होते हैं वो कन्वर्टर होते हैं, वो कन्वर्जन कर देते हैं, है ना। दूसरी बात कि कम्यूटेटर कहाँ लगा होता है, जैसे हम इसकी पोजीशन देखें अगर ध्यान से, तो जिस शाफ्ट के ऊपर आर्मेचर कोर लगी होती उसी शाफ्ट पर कम्यूटेटर भी लगा होता। दूसरी बात, अगर हम ध्यान से देखें इसकी कंस्ट्रक्शन को, तो ये भी सिलेंड्रिकल फॉर्म में बना होता, यानी कि बेलनाकार फॉर्म में बना होता है। तो कम्यूटेटर जो होता ये भी सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता, सिलेंड्रिकल फॉर्म होती है इसकी भी, सिलेंड्रिकल फॉर्म, बेलनाकार फॉर्म होती है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो इसका डायमीटर कम होता, जैसे कि आर्मेचर का डायमीटर तो ज़्यादा होता, इसका डायमीटर कम होता। एक्चुअली कम्यूटेटर का डायमीटर आर्मेचर के रेस्पेक्ट में लगभग 60 टू 80 परसेंट होता, यानी कि जितना आर्मेचर का डायमीटर होता उसकी अपेक्षा कम्यूटेटर का डायमीटर 60 परसेंट से लेकर 80 परसेंट तक हो सकता है, तो इसका डायमीटर कम होता है ना। दूसरी बात, कम्यूटेटर किस काम में आता है दरअसल, कि कम्यूटेटर जो होता वो दरअसल इसका अगर हम यूज़ देखें कम्यूटेटर का तो वो क्या है दरअसल, इसका एक्शन अगर हम देखें कम्यूटेटर का काम क्या करता है ये, तो जैसे कि हमने बताया ये कम्यूटेटर ये स्प्लिट रिंग है, टूटा हुआ रिंग है और ये कन्वर्जन करता है हमेशा। तो एक्चुअली इसका एक्शन देखें तो मैं बात बात करूं तो जो आर्मेचर में जो प्रोड्यूस होता है वो अल्टरनेटिंग ईएमएफ होता है। DC MACHINE में जो आर्मेचर में ईएमएफ प्रोड्यूस होता वो अल्टरनेटिंग ईएमएफ होता। कैसा ईएमएफ होता? अल्टरनेटिंग ईएमएफ, ठीक है। और ये कम्यूटेटर क्या करता है, अल्टरनेटिंग ईएमएफ को यूनिडायरेक्शन ईएमएफ में कन्वर्ट करने का काम करता है। यानी कि कम्यूटेटर जो होता एक रिवर्सिबल स्विच होता। क्या होता कम्यूटेटर? कम्यूटेटर एक रिवर्सिबल स्विच है, रिवर्सिबल स्विच, एक रिवर्सिबल स्विच का काम करता है, यानी कि रिवर्स करने का काम करता, पलटने का काम करता। तो इसका पहला एक्शन ये रहता है, ये आर्मेचर वाइंडिंग में प्रोड्यूस होने वाले अल्टरनेटिंग ईएमएफ को, अल्टरनेटिंग ईएमएफ को यूनिडायरेक्शन ईएमएफ में कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट कर देता? ये अल्टरनेटिंग ईएमएफ जो प्रोड्यूस होता है किसमें? इन आर्मेचर वाइंडिंग, आर्मेचर में अल्टरनेटिंग ईएमएफ प्रोड्यूस होता, ये उसको कन्वर्ट कर देता है, ये कन्वर्ट कर देता है उसको यूनिडायरेक्शन ईएमएफ में। किसमें? यूनिडायरेक्शनल ईएमएफ में। वो किस केस में? डीसी जनरेटर के केस में। डीसी जनरेटर के केस में ये अल्टरनेटिंग ईएमएफ को, अल्टरनेटिंग ईएमएफ को यूनिडायरेक्शन ईएमएफ में कन्वर्ट करता है, है ना। यानी कि यूँ कह सकता हूँ एसी को डीसी में बदल देता है, है ना। किसमें बदल देता है? यूनिडायरेक्शन ईएमएफ से मतलब क्या होता? यूनिडायरेक्शन ईएमएफ का मतलब डीसी, यानी कि ये अल्टरनेटिंग करंट लेता आर्मेचर वाइंडिंग से, है ना, आर्मेचर वाइंडिंग से अल्टरनेटिंग करंट लेता और उस अल्टरनेटिंग करंट को कन्वर्ट करके डायरेक्ट करंट में और ये ब्रशेज के हेल्प से बाहरी सर्किट में भेजता है ना। तो यानी कि इसका काम क्या है? अल्टरनेटिंग ईएमएफ को कन्वर्ट कर देना यूनिडायरेक्शन ईएमएफ में, है ना। ये तो डीसी जनरेटर केस में होता है। अगर मोटर के केस में इसका काम देखें तो मोटर केस में उल्टा करता है ये। मोटर केस में ये डीसी को एसी में बदलता, इसके अलावा ये यूनिडायरेक्शन टॉर्क प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो मोटर केस में क्या करता? मोटर केस में ये डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। डीसी को किसमें कन्वर्ट करता है बताया मैंने, उल्टा करता है। जो स्लिप रिंग होते हैं वो कंटिन्यूस रिंग जो होते हैं वो कन्वर्जन नहीं करते, उल्टा नहीं करते, ये हमेशा उल्टा करते हैं कम्यूटेटर रिंग, क्योंकि स्प्लिट रिंग होते हैं, टूटे हुए रिंग होते हैं बीच में से इस तरह से, और यानी कि सेगमेंटेड होते हैं, बीच में माइका का इंसुलेशन होता है इनमें, है ना। तो देखिए ज़रा ये मोटर केस में क्या करता, मोटर केस में ये डीसी को एसी में कन्वर्ट करता, डीसी इनपुट में देके आउटपुट में क्या मिलेगी, एसी। इसके अलावा मोटर केस में ये यूनिडायरेक्शनल टॉर्क प्रोड्यूस करता है, यूनिडायरेक्शनल टॉर्क प्रोड्यूस करता है, है ना। कैसा टॉर्क प्रोड्यूस करता है? यूनिडायरेक्शन। तो एग्जाम में आ चुका है कि डीसी मोटर केस में ये कम्यूटेटर क्या करता है, यूनिडायरेक्शन टॉर्क प्रोड्यूस करता या डीसी को एसी में बदलता है ना। तो जनरेटर केस में ये एक तरह से रेक्टिफायर का काम करता है, क्योंकि एसी को डीसी में बदलता, तो आप इसे मैकेनिकल रेक्टिफायर भी इसलिए इसको बोलते हैं, है ना। तो ये जो हमारा कम्यूटेटर होता है ये एक तरह से एक मैकेनिकल रेक्टिफायर होता है। जैसे हम इलेक्ट्रॉनिक रेक्टिफायर भी पढ़ते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक रेक्टिफायर बनते हैं डायोड से, ये कैसा रेक्टिफायर होता है? ये मैकेनिकल रेक्टिफायर होता है, तो आपसे पूछा जाए कि बताओ मैकेनिकल रेक्टिफायर कौन सा है या मशीनों में कौन, मशीनों का रेक्टिफायर कौन सा है, तो मशीनों का रेक्टिफायर कम्यूटेटर कहलाता है। कम्यूटेटर को मशीनों का रेक्टिफायर कहते हैं, है ना। तो इसका एक्शन तो आपको समझ में आया होगा कि कम्यूटेटर जो होता एक स्प्लिट रिंग होता, टूटा हुआ रिंग होता, सेगमेंटेड होता, टुकड़ों में बटा रहता, कंटिन्यूस रिंग नहीं होता। कंटिन्यूस रिंग कौन होते हैं? स्लिप रिंग, जो कि अल्टरनेटर और स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में यूज़ किए जाते और वो कन्वर्जन नहीं करते, वो उल्टा नहीं करते, है ना। जैसे इनपुट देते वही आउटपुट देते। जबकि ये स्प्लिट रिंग होते, टूटे हुए रिंग होते हैं, ये हमेशा रिवर्सिबल स्विच होते हैं, उल्टा करते हैं। एसी इनपुट होगी तो आउटपुट में डीसी मिलती है, डीसी इनपुट होगी तो आउटपुट में एसी मिलती है। वो कब? मोटर केस में। मोटर केस में डीसी इनपुट दी जाती है तो ये उसे एसी में कन्वर्ट करते हैं। इसके अलावा यूनिडायरेक्शन टॉर्क प्रोड्यूस करते हैं। जबकि जनरेटर के केस में इसको ये रेक्टिफायर का काम करते हैं डीसी जनरेटर के केस में। डीसी जनरेटर केस में ये एक तरह से मैकेनिकल रेक्टिफायर का काम करते हैं, ठीक है। तो मशीनों का रेक्टिफायर आपसे पूछा जाए किसको बोलते हैं? कम्यूटेटर को ही बोलते हैं, ठीक है ना। दूसरी बात, अगर हम इसके बाद देखें कि मटेरियल इसके लिए क्या यूज़ होता है ना, तो मटेरियल अगर हम इसके लिए देखते हैं कि क्या इसके लिए मटेरियल यूज़ होता है, ये तो चलो एक्शन तो हमें इसका समझ में आया कि क्या इसका एक्शन है, लेकिन अगर हम इसको मटेरियल इसके लिए देखें कि क्या मटेरियल इसके लिए हम यूज़ करते हैं, तो मैं बता दूं आपको कि कम्यूटेटर के लिए कम्यूटेटर जो होता वो बना होता हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट से। ये जो कम्यूटेटर होता है तो ना, ये किससे बना होता? ये बना होता हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट से, hard drawn copper segment. Hard का मतलब कठोर, ड्रान का मतलब खींचा हुआ, कॉपर के टुकड़े। तो ये कठोर खींचे हुए कॉपर के सेगमेंट से बना होता है, है ना। तो कॉपर को ड्रान क्यों किया जाता, खींचा क्यों जाता? उसकी हार्डनेस बढ़ाने के लिए, उसके जो है आपका मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए कॉपर को खींच कर मोड़ा जाता है इसमें, है ना। तो ये सेगमेंटेड होता है, खास बात ये टुकड़ों की फॉर्म में होता है। इसमें बीच में माइका का इंसुलेशन किया जाता है, ठीक है। तो ये तो है इसके कॉपर के सेगमेंट, ये वाले हैं, ये तो क्या है कॉपर के सेगमेंट, ये ये कॉपर का सेगमेंट, और बीच में ये इंसुलेशन किसका किया जाता है बीच में? माइका का। तो माइका का इंसुलेशन किया जाता है इसमें।
माइका इंसुलेशन, है ना। तो इनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए इनको खींचकर मोड़ा जाता है, इनसे मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, ठीक है। तो हार्ड जो है ड्रान कॉपर सेगमेंट, इसलिए आपसे पूछा जाता है एग्जाम में बहुत ज़्यादा कंपटीशन में कि बताओ कम्यूटेटर किसका बना होता, तो आप बताएंगे हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट का। इसके अलावा आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए ये जो कम्यूटेटर होता है इसमें किसका इंसुलेशन किया जाता है कॉपर सेगमेंट के बीच में, तो माइका का इंसुलेशन किया जाता है। किसका? माइका का, है ना। खास बात यह है, आपसे पूछा जाता है कि माइका और copper hard drawn copper segment में कौन हार्ड है, तो बहुत से बच्चे इसका आंसर देते हैं कि भाई कॉपर, है ना। क्यों? इसका नाम ही हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट, है ना, तो शायद कॉपर सेगमेंट इससे माइका से हार्ड होंगे, लेकिन नहीं, ये ऑब्जेक्टिव दिया हुआ बुक में। लेकिन आपको आपसे पूछा जाए कि माइका और हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट में से कौन हार्ड होता, तो माइका अधिक हार्ड होती है, माइका मोर हार्डर, है ना। तो ये आपको याद रखना। इसके अलावा देखो, ये जो कॉपर के सेगमेंट होते हैं, ये जो आपका कम्यूटेटर होता है, ये जो कम्यूटेटर सेगमेंट होते हैं, हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट जो होते हैं, ये वेज शेप के होते हैं, है ना। कैसे होते हैं? वेज शेप के। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि ये किस शेप के होते हैं, तो ये वेज शेप के होते हैं। वेज शेप भी कह सकते हैं आप इसको, या सिंपल भाषा में आप वी शेप भी इसको बोल सकते हैं, है ना। तो ये जो कॉपर सेगमेंट होते हैं, हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट होते हैं, ये वेज शेप के या वी शेप के होते हैं। किस शेप के होते हैं? वेज शेप या वी शेप के, इस तरह से यानी कि ये होते हैं। तो वेज शेप का मतलब ये आपके, अगर हम ध्यान से देखें तो बीच में माइका का इंसुलेशन होता, ये माइका का इंसुलेशन है बीच में, तो इस तरह से बनाए जाते हैं। वेज शेप के क्यों बनाए जाते हैं इनको? वेज शेप के बनाने से इनकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ अधिक रहती है, यानी कि तेज घूमने पर ये जो सेगमेंट होते हैं ये निकलते नहीं हैं, ये फंसे रहते हैं, तो इसलिए जानबूझ के इनको वेज शेप का बनाया जाता है। वेज शेप किसे कहते हैं कि जो एक तरफ से संकरा दूसरी तरफ से चौड़ा, है ना, एक तरफ से नैरो और एक तरफ से चौड़ा, इस शेप को वेज शेप कहते हैं। वेज शेप को इसे कहते हैं वेज शेप, ठीक है। तो वेज शेप के बनाए जाते हैं, है ना। और माइका का इसमें इंसुलेशन किया था। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि माइका की विड्थ क्या होती है इसमें, जो बीच में माइका जो इसमें बीच में इंसुलेट किया जाता है इन सेगमेंट्स को, जैसे ये तो हमने दिखाए कॉपर सेगमेंट, Hard drawn copper segment, और ये बीच में हमने दिखाया माइका। तो ये बीच में क्या है, माइका इंसुलेशन के लिए। माइका किस लिए है ये, इंसुलेशन के लिए, है ना। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भाई <clears throat> ये जो है ये किस शेप के हैं, तो ये आपके हैं wedge shape, wedge shape hard drawn copper segment, है ना। तो ये दो तीन इंपॉर्टेंट बातें हुई, आपसे पता चला कि भाई कॉपर ये जो कम्यूटेटर होता है ये हार्ड ड्रान कॉपर सेगमेंट का बना होता, इसमें बीच में माइका का इंसुलेशन यूज़ किया था। माइका का जो इंसुलेशन होता है इसकी जो विड्थ होती है, थिकनेस होती है, वो कितनी होती है, तो थिकनेस भी आपसे पूछ सकते हैं। तो थिकनेस ऑफ माइका, माइका की जो शीट होती है बीच में, इनकी थिकनेस आपसे पूछ सकते हैं। तो इनकी थिकनेस होती है पॉइंट फाइव एम एम से वन एम एम तक, है ना। जनरली पॉइंट एट एम एम होती है वैसे, जनरली पॉइंट एट एम एम, पॉइंट एट एम एम ऑप्शन आता है ज़्यादातर, लेकिन वैसे पॉइंट फाइव एम एम से वन एम एम तक कुछ भी दे सकते हैं। तो इनकी इतनी थिकनेस होती है, बीच में जो माइका की शीट रहती है जो इन कॉपर के सेगमेंट को आपस में आइसोलेट रखती है। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो आर्मेचर वाइंडिंग होती है, ये जो कम्यूटेटर सेगमेंट होते हैं इनकी जो संख्या होती है वो आर्मेचर में नंबर ऑफ एक्टिव कॉइल्स के इक्वल होती है। नंबर ऑफ एक्टिव कॉइल्स से क्या मीन्स है मेरा, कि दरअसल आर्मेचर में एक आइडल कॉइल भी पड़ी रहती है, निष्क्रिय कॉइल भी पड़ी रहती है, उनके बारे में हम आगे बात करेंगे, उन्हें बोलते हैं डमी कॉइल। तो डमी कॉइल एक्टिव कॉइल नहीं होती, सिर्फ आर्मेचर कॉइल जो होती है वही एक्टिव कॉइल होती है। तो इसकी जो नंबर ऑफ कम्यूटेटर सेगमेंट होते हैं, नंबर ऑफ कम्यूटेटर सेगमेंट का मतलब कम्यूटेटर के जो कॉपर के सेग-, टुकड़े हैं उनकी जो संख्या होती है वो number of copper segment, copper segment की जो संख्या होती है, number of copper segment is equal to होते हैं नंबर ऑफ एक्टिव कॉइल्स।
in armature, armature में एक्टिव कॉइल्स की संख्या के बराबर, है ना। तो एक ये भी पूछ सकते हैं आपसे भी कितने कम कॉपर सेगमेंट्स होते हैं इसमें, तो कॉपर सेगमेंट्स की संख्या आर्मेचर में एक्टिव कॉइल्स की संख्या के इक्वल होती है, है ना। दूसरी बात देखिए कि जो आपके, हाँ ये आप उतार सकते हैं, है ना, पॉज करके आप देख सकते हैं इसको। फिर देखिए इसके बाद देखें अगर कम्यूटेटर की बात हमने बताया था, जैसे कि ये, ये क्या करते हैं कम्यूटेटर, ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करते हैं, है ना। तो इसमें ख़ास बात ये रहती कम्यूटेटर में कि ये कम्यूटेटर जो होते हैं इसमें एक रिंग नहीं होता, स्लिप रिंग, स्प्लिट रिंग यानी कि टूटा हुआ रिंग तो है इसमें, लेकिन एक नहीं होता, बहुत सारे रिंग होते हैं। यानी कि कम्यूटेटर जो है वो एक सिंगल नहीं होता। कम्यूटेटर का मतलब दिशा को परिवर्तन करने वाला, लेकिन दिशा को परिवर्तन करने वाला इसमें केवल एक रिंग नहीं होता, इसमें बहुत सारे रिंग होते हैं। तो एक तरह से कम्यूटेटर जिसे बोलते हैं हम, एक तरह से कम्यूटेटर हब होता है, इसमें बहुत सारे कम्यूटेटर होते हैं, एक तरह से बहुत सारे स्प्लिट रिंग होते हैं इसमें एक तरह से। तो स्प्लिट रिंग और कम्यूटेटर में ही अंतर होता है। स्प्लिट रिंग कभी भी अकेला यूज नहीं किया जाता, टूटा हुआ रिंग एक नहीं होता कभी भी, बल्कि बहुत सारे होते हैं। तो कम्यूटेटर स्प्लिट रिंग का एक हब होता, यानी बहुत सारे रिंग होते हैं इसमें। कारण यह है कि अगर हम केवल एक ही रिंग यूज़ करेंगे तो आर्मेचर कॉइल में जो ईएमएफ बनता वो बताया था उसकी नेचर क्या होती है, उसकी नेचर होती एसी, है ना। आर्मेचर में क्या बनता, एसी। तो ये तो आर्मेचर में होता एसी इन आर्मेचर। तो जो हमारा एक स्प्लिट रिंग होता वो क्या करता है, वो इस तरह से पल्सेटिंग डीसी देता, इस तरह की डीसी, इसे बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी, पल्सेटिंग डीसी। तो पल्सेटिंग डीसी हमें नहीं चाहिए होती, हमें चाहिए होती स्टीडी स्टेट डीसी, है ना। तो हमें याद रखना कम्यूटेटर जो है वो एक तरह से अगर हम देखें, ये रेक्टिफिकेशन तो किया इसने, एसी को डीसी में बदला, लेकिन पल्सेटिंग डीसी दी इसने, इस तरह की डीसी को पल्सेटिंग डीसी कहते हैं। यानी कि ये जो स्प्लिट रिंग होता है ये एक फुल वेव रेक्टिफायर की तरह काम करता है। तो इसलिए ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कम्यूटेटर किस तरह के रेक्टिफायर का काम करता, full wave rectifier, full wave rectifier की तरह ये काम करता है। आपसे पूछा जाए भाई कम्यूटेटर में किस तरह का रेक्टिफिकेशन होता, तो आप बताएंगे भाई फुल वेव रेक्टिफिकेशन होता है। इसमें कैसा रेक्टिफिकेशन होता, फुल वेव रेक्टिफिकेशन।
ठीक है ना। अब बात यह आती है, हमें इस तरह की पल्सेटिंग डीसी नहीं चाहिए होती, हमें चाहिए होती steady state DC. Steady state DC जो होती है वो होती है इस तरह की, इसे बोला जाता है स्टीडी स्टेट डीसी, यानी कि जो कि लगभग कांस्टेंट हो। तो स्टीडी स्टेट डीसी प्राप्त करने के लिए, स्टीडी स्टेट डीसी प्राप्त करने के लिए, स्थिर डीसी प्राप्त करने के लिए हम स्प्लिट रिंग की संख्या बहुत ज़्यादा रखते हैं। बहुत सारे स्प्लिट रिंग यूज़ करने से क्या होता, ये जो रिपल्स होते हैं, इन्हें रिपल्स बोलते हैं, इनकी संख्या बढ़ जाती है, है ना, और जिससे क्या होता, आपको स्टीडी स्टेट डीसी मिलती है, है ना। तो ये ज़्यादा हो जाते हैं तो लगभग कांस्टेंट आउटपुट आपको मिल जाती है लगभग, ठीक है। ज़्यादा हो जाते हैं जब रिंग्स, तो ये रिपल्स जो है ज़्यादा कर देता है एक तरह से। तो बहुत सारे रिंग यूज़ करते हैं, बहुत सारे रिंग यूज़ करने से हमारी स्टीडी स्टेट डीसी लगभग प्राप्त हो जाती है, है ना। दूसरी बात, ये जो आर्मेचर कॉइल होती है उसको कम्यूटेटर के सेगमेंट से जोड़ने के लिए एक कॉपर के लग से, है ना, वेल्ड कर दिया जाता है। किससे? कॉपर लग से। तो आपसे पूछ सकते हैं भाई, जो आपका आर्मेचर कॉइल है उसे कम्यूटेटर सेगमेंट से किसकी हेल्प से जोड़ा जाता है? तो कॉपर लग या कॉपर स्ट्रिप की हेल्प से जोड़ा जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट रहता कि कौन सा रेक्टिफिकेशन मिलता है इसमें कम्यूटेटर में, फुल वेव रेक्टिफिकेशन मिलता है ना। और इसमें बताया मैंने कम्यूटेटर में एक स्प्लिट रिंग नहीं होता, बहुत सारे रिंग्स होते हैं। बहुत सारे रिंग करने से हमें लगभग स्टेडी स्टेट डीसी मिलती है, है ना। अदरवाइज हमें पल्सेटिंग डीसी मिलती है, है ना। दूसरी बात देखिए कि जो आपका कम्यूटेटर होता है, अगर हम देखते हैं कि कम्यूटेटर आर्मेचर को जब हम घुमाते हैं, जब हम शाफ्ट को प्राइम मूवर से घुमाते हैं तो आर्मेचर भी घूमता, आर्मेचर घूमता है तो वो कहाँ घूमता, पोल्स के बीच में, जिसके कारण पोल द्वारा जनरेटेड फ्लक्स, जो पोल द्वारा जनरेटेड फ्लक्स जो आर्मेचर को कट करता है उसकी, उसके मान में लगातार चेंज होता है, जिसके कारण आर्मेचर में rate of change of flux के प्रोपोर्शनल एक ईएमएफ बन जाता है जो कि अल्टरनेटिंग ईएमएफ होता। कम्यूटेटर द्वारा उस अल्टरनेटिंग ईएमएफ की डायरेक्शन चेंज करके, उसे यूनिडायरेक्शन करके ब्रशेज की हेल्प से बाहरी सर्किट को भेजा जाता है, है ना। तो कम्यूटेटर यानी कि अगर आपसे देखें कि कम्यूटेटर किसके बीच में लगा होता है, कम्यूटेटर आर्मेचर कॉइल और ब्रशेज के बीच की कड़ी होती है, बीच का एक लिंक होता है। तो आपसे पूछा जाए कि बताओ आर्मेचर कॉइल, आर्मेचर वाइंडिंग और ब्रशेज के बीच का लिंक कौन है, तो कम्यूटेटर, है ना। कम्यूटेटर जो है वो आर्मेचर कॉइल और ब्रशेज के बीच का लिंक होता है, है ना।
तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने कम्यूटेटर को डिस्कस किया। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट लेक्चर में हम ब्रश और ब्रश सिस्टम को डिस्कस करेंगे, है ना। आ, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, है ना।